दोस्तों Laptex में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं नासिर और मेरे पास ये एक लेनोवो का motherboard है 330S का, और जैसा कि इस पर लिखा हुआ है कि ये डेड है। और ऐसा बोर्ड मैंने पहले काफ़ी बार दिखाया है कि इसमें कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स आती है और उसका कुछ कॉमन सॉल्यूशन भी होता है। और पता नहीं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। छेड़ा हुआ तो बहुत ज़्यादा नहीं लग रहा है, नॉर्मल ये सब। पावर डालते हैं तो फिर पता चलेगा कि इसका स्टेटस है क्या। पावर लगाते हैं, लोड देखते हैं, और ये इसका ऑन ऑफ बटन है। यहाँ पर, यहाँ से इसको ऑन करके देखते हैं एक बार। ठीक है, थोड़ा सा कुछ उठाता है फिर डाउन हो जाता है, यानी ये डेड इसको नहीं कह सकते हैं, ऐसे केस को डेड नहीं कहते हैं। ये ऑन होकर के ऑफ है, लो लोड वाला केस कह सकते हैं आप। ठीक है, ऑन करते हैं तो आप देख रहे हैं 0.23 हो जा रहा है, फिर 16 हो जा रहा है, फिर ऑन किया 23 हो गया, तो यानी ये three point three and five volt okay है, एल डी यू भी ओके मान सकते हैं क्योंकि ये ऑन हो रहा है। जब उतना सा लोड ले रहा है तो इससे हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि बोर्ड में हमारे three point three and five volt generate हो रहा है। अब मैं चेक करता हूँ क्या वोल्टेज बन रही है। तो पावर लगा दिया मैंने और हम आ जाते हैं जो 3.5 का एरिया है। ये चार्जिंग की कॉइल है, चार्जिंग की कॉइल पर तो 0.2 वोल्ट जो भी बन रही होगी। मैंने पहले भी बताया आपको कि एनबीडीसी भी होती है और एचपीबी भी होती है, बट यहाँ पर से लीड स्विच मुझे गायब लग रहा है। ठीक है, लीड स्विच यहाँ से गायब है, पता नहीं क्या है, अभी बाद में देखेंगे इसको। फिर ऑन करते हैं तो हमारा अंदाज़ा बिल्कुल गलत निकला, हमारा अंदाज़ा गलत निकला, इसमें वोल्टेजेस नहीं बन रही है। ठीक है, वोल्टेजेस नहीं बन रही है। और क्या इसके अंदर डीसी इन बन रही है? 20 वोल्ट बिल्कुल सही बन रही है। ठीक है, तो इससे हमें एक बात तो कंफर्म हो गया कि 3.5 हमारा नहीं बन रहा है। ठीक है, ऑन करते हैं कि क्या यही ऑन ऑफ है क्या? हाँ, कोई सा भी दाब दीजिए, नहीं चल रहा ये। ठीक है, तो चूँकि आरटीसी इसके अंदर इधर ही होती है, और अगर ये लीड स्विच है, मैं एक बार थोड़ा जूम कर लेता हूँ इसको और ज़रा देखते हैं हम लोग कि क्या ये लिखा हुआ है कि हॉल है, लीड है। ठीक है, मेरा पहले आपका डिस्टेंस सही होना चाहिए। ठीक है, इसको मैं उतार देता हूँ एक बार।
इसकी वजह से भी थोड़ा कभी कभार अच्छा नहीं दिखता है। ठीक है, थोड़ा सा अभी क्लैरिटी में कुछ मुझे लगता है लोचा हुआ है। ठीक है, समझ में आ जाएगा वैसे। तो यहाँ पर कुछ गायब है क्या लाइट कम करने से? ठीक है, अच्छा इसके ऊपर लिखा हुआ है ऐसे गंदे तरीके से है। ठीक है, जिगजैग करके लिखा हुआ है इसलिए ऐसा दिख रहा है। ठीक है, तो ये ली, ये तो एलईडी है, बट यहाँ कुछ था यू नाइन फाइव ज़ीरो फाइव करके कुछ था ये। ठीक है, और मुझे लगता है कि यही लीड स्विच होना चाहिए था। इसके एक तरफ तीन वोल्ट है, देख लेते हैं, अभी कंफर्म हो जाएगा। नहीं है, यहाँ भी नहीं है। ये ग्राउंड है क्या? अच्छा, पावर डाला ही नहीं अभी, पावर डालते हैं। इसके एक तरफ, हाँ बिल्कुल यही लीड है। तो हम इसको और एक कंफर्मेशन ले लेते हैं कि इसका टॉप जो है वो ग्राउंड होना चाहिए। तो क्या ये ग्राउंड है? बिल्कुल है। तो यहाँ पर हम लोग सिंपली क्या करते हैं, एक जंपर लगा देते हैं। तो ये तो इससे ऑन ऑफ का तो असर नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये ऑलवेज बोर्ड है ना। सस्पेंड वाले बोर्ड में ये सब दिक्कत ज़्यादा आती है कि अगर आपने ये लीड निकाल दिया है तो ऑन ही नहीं होगा, आईओ ट्रिगर ही नहीं करेगा। ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ठीक है, तो इसको मैंने लगा दिया है, बट इससे मुझे नहीं लगता है कुछ ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। चलिए एक बार फिर भी ऑन करके देखते हैं कि लोड क्या दिखा रहा है। इसको हटाते हैं। ये तो ऑन हो गया। सचमुच यही प्रॉब्लम था क्या? अनबिलीवेबल। ठीक, बिल्कुल ऑन हो गया। यानी लीड स्विच, एक चीज़ पहले मैं कंफर्म ये करना चाहूँगा, जैसा कि मैंने आपको अभी थ्योरी बता रहा था कि पावर जो है हम जब इंजेक्ट करते हैं, अगर ऑलवेज टेक्नोलॉजी है, अगर वोल्टेज 3.3 एंड 5 वोल्ट आपकी ऑलवेज है, तो लीड का रोल मान के चलिए नहीं है। लेकिन अगर जो सस्पेंड है, जैसे यहाँ आपको सस्पेंड दिख रहा है, अब मैं ट्रिगर करता हूँ, अगर ऑन ऑफ करने के बाद तीन वोल्ट बनती है या पाँच वोल्ट बनती है, तब आपको मैंने अभी जैसा बता ही रहा था जब मैं लगा रहा था क्योंकि थोड़ा सा ध्यान से मेरे भी उतर गया था कि ये ऑलवेज होती है, चूँकि देखिए जब आप काम करते हैं और आप तीन पाँच को जब अच्छे से मुआयना करते हैं, उसमें देखते हैं कि उसके अंदर अनेबल आई है कि नहीं, पावर डालते ही उसका ट्रिप जनरेट हुआ है कि नहीं, तो इसमें तीन पाँच की अलग अलग आईसी है। तो जो भी है अनेबल अगर आएगी तो वोल्टेज वो अगर आउट कर देती है तो हम कहते हैं उसको ऑलवेज है, और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम कहते हैं सस्पेंड है। और सस्पेंड वाले बोर्ड में अगर लीड ना मिले तो आईओ सही से ट्रिगर नहीं होती है। यही मैं आपको बता रहा था। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि ये ऑलवेज बोर्ड है और मैं इसमें चूँकि इतने सारे बोर्ड में करता हूँ, ध्यान से उतर जाता है कि क्या किसमें ऑलवेज बनती है किसमें, वो तो जब हम तीन पाँच के लॉजिक देखते हैं तब समझ में आता है। तो ये ऑन हो गया, बट सारी वोल्टेज बन गई है, ये देख लेते हैं। बगल में भाई साहब रैम है, इतना लोड तो उठा रहा है, रैम भी दिखा रहा बन गई है 1.2 वोल्ट। ठीक है, तो तो हो ही गया होगा केस। इसके अंदर तो ऑनबोर्ड रैम होती है, बायस भी कर दिया इसकी। चलिए अब हम लोग सीधा आ जाते हैं टू द पॉइंट और लगाते हैं अपनी पेन ड्राइव। ये वो पेन ड्राइव है दोस्तों जिसको बहुत सारे लोग समझते हैं कि कुछ डिस्प्ले दिखाने वाला जादुई छड़ी है। कुछ नहीं है, ये एक एलईडी पेन ड्राइव है। इसके अंदर जैसे ही ये बूट कर जाता है, यानी इसकी डेटा स्टार्ट हो जाती है डी प्लस और डी माइनस, तो समझ लीजिए PCH इनिशलाइज हो, हो गया है, डिस्प्ले आ चुका है, जिससे ये ब्लिंक करके दिखा देगा। तो मैंने ऑन किया है और अगर डिस्प्ले आया तो दो बार ब्लिंक करेगा, जैसे एक नॉर्मली कोई चीज़ जो है ब्लिंक करती हुई दिखाती है, ब्लिंक करेगा ये। तो यकीन मानिए मुझे तो ये बात का ज़रा भी नहीं था कि ये इतना आसानी से ठीक हो जाएगा, चूँकि इतने धाकड़ बोर्ड सब आते हैं मेरे पास कि आसान का तो उम्मीद नहीं रखता हूँ मैं। आया है क्या ब्लिंक क्या? अच्छा रीस्टार्ट हुआ है, चलिए देख लेते हैं। मेरे ख्याल से लोड के हिसाब से तो लग रहा है कि आ जाना चाहिए। दो बार रीस्टार्ट हो गया है, ठीक है, आ करके डिस्प्ले आया और फिर से रीस्टार्ट हुआ है, कॉन्फ़िगर हो गया है। ठीक है, तो देखा आपने कि ये ब्लिंक हो चुका है और अभी भी और भी हो सकता है डिस्प्ले एक बार और ब्लिंक करके दिखाएगा जब डिस्प्ले आएगा तो। और इसका एक अच्छा तरीका ये है कि मैं इसको अगर एक बार निकाल दूं और फिर से लगाऊं, अगर डिस्प्ले होगा तो फिर ब्लिंक करेगा। देखिए देखा, तो बहुत आसान सा केस था, इतना उम्मीद नहीं रहता है हम लोगों को कि इतने आसान केस भी होते हैं, बट जो भी आता है हमें करना होता है, ठीक है। आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन देनी थी कि हमारा नया ऑफलाइन का बैच 20 अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है और बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये आप लोगों के लिए, क्योंकि काफ़ी अपडेटेड के साथ इस बार हम लोग आपके सामने आने वाले हैं। अपडेट में हमारे पास सी टाइप है और हमारे पास ट्वेल्व जनरेशन तक का पूरा कंसेप्ट है। तो अगर पूरी जानकारी चाहिए तो अच्छा, कोई शॉर्ट टर्म के कोर्स नहीं होता। अभी बहुत सारे लोग क्वारी करने के लिए हमारे पास आ रहे हैं, वो, वो कहते हैं कि मैं अपने शॉप को पाँच महीने के लिए तो बंद नहीं कर सकता हूँ, दो महीने एक महीने में। तो आप अगर ये गारंटी अगर हमें देते हैं कि आप दो महीने में सीख लेंगे, मुझसे दोबारा कुछ नहीं पूछेंगे। जैसे मैंने अगर किसी लॉजिक के बारे में समझाया आपको, आई आई टू सी बस अगर मैंने आपको बताया एक बार, या एक चार्जिंग का कंसेप्ट मैंने आपको पूरा बता दिया, तो आपको दोबारा नहीं पूछना है, तो मैं गारंटी देता हूं कि मैं आपको दो महीने में सिखा दूंगा। लेकिन ये आप ही होंगे जो एक ही चीज़ को दस बार पूछेंगे, इसलिए टाइम लगता है पाँच महीने का। पाँच महीने का टाइम, चार से पाँच घंटा क्लास होगा, हफ्ते में पाँच से छः दिन होगा। छः दिन होने का तो खैर कि ज़्यादा चांसेस होता है, क्योंकि एक एक क्लास दिलदार सर का होता है फ्राइडे के दिन, और बाकी पाँच दिन जो है मैं क्लास लूँगा, जिसमें आपको डी एस डी एस ओ से लेकर के बायोस एडिटिंग और जितने भी कंसेप्ट है, कम्युनिकेशन थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल, दोनों चीज़ हम लोग करवाएंगे। तो काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है, जिन लोगों के पास टाइम है, जो अपना शॉप क्लोज कर सकते हैं, बस वही हमसे कांटेक्ट करिए। नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो ज़रूर कॉल करिए या व्हाट्सएप करिए अगर जवाब नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा बिजी भी रहते हैं, काम भी करना होता है। तो बट इंशाल्लाह हम लोग ज़रूर कॉल करेंगे। और फेसबुक पर आप हमें फॉलो करते रहिए Laptex के पेज को, वहाँ पर मैं अपने ऑफिस का नंबर भी डाल देता हूँ, आप वहाँ भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले केस स्टडी में नए वीडियो के साथ। Thank you guys, thank you for watching this video.